क्या ज़रूरत थी उससे बात करने की, क्या ज़रूरत थी वहाँ बैठने की, क्या ज़रूरत थी तुम्हें बताने की, क्या ज़रूरत थी मोबाइल खरीदने की, क्या ज़रूरत थी वहाँ जाने की। गाइस ऐसे सेंटेंसेस आप डेली लाइफ में यूज़ करते हो, तो जब इस टाइप की सिचुएशन आ जाए तब आप इसे English में कैसे बोलोगे। तो देखते हैं सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर। सबसे पहले गाइस आपको यूज़ करना है what was the need to, it means क्या ज़रूरत थी, प्लस वर्ब की first form and then object. ये हो गया गाइस आपका रूल। समझते हैं एग्जाम्पल से, क्या जरूरत थी उससे बात करने की। तो अकॉर्डिंग टू रूल सबसे पहले यूज करना है what was the need to, plus use करना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब है उससे बात करना, it means talk to her. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, what was the need to talk to her, it means क्या जरूरत थी उससे बात करने की। अगला एग्जाम्पल है क्या जरूरत थी वहां बैठने की। तो सबसे पहले यूज करना है what was the need to, इसके बाद लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब है वहां बैठना, इट मीन्स सिट देयर। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, what was the need to sit there, it means क्या जरूरत थी वहां बैठने की। अगला एग्जाम्पल है क्या जरूरत थी तुम्हें बताने की। तो सबसे पहले यूज करना है what was the need to, इसके बाद लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब है तुम्हें बताना, इट मीन्स टेल यू। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, what was the need to tell you, it means क्या जरूरत थी तुम्हें बताने की। नेक्स्ट एग्जाम्पल है क्या जरूरत थी मोबाइल खरीदने की। तो सबसे पहले लगाना है what was the need to, इसके बाद लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब है मोबाइल खरीदना, it means purchase a mobile. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, what was the need to purchase a mobile, it means क्या जरूरत थी मोबाइल खरीदने की। नेक्स्ट एग्जाम्पल है क्या जरूरत थी वहां जाने की। तो सबसे पहले यूज करना है what was the need to, इसके बाद लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब है वहां जाना, इट मीन्स गो देयर। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, what was the need to go there, it means क्या जरूरत थी वहां जाने की। नेक्स्ट एग्जाम्पल है क्या जरूरत थी उससे मिलने की। गाइस इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। गाइस ऐसे सेंटेंसेस भी आप डेली लाइफ में यूज करते हो, जैसे मुझे बताओ आपका दोस्त कहाँ है, मुझे बताओ वह कैसी है, मुझे बताओ आप कौन हो, मुझे बताओ वह कहाँ है, मुझे बताओ आप कैसे हो। गाइस जब ऐसा सिचुएशन आ जाए तब आप इसे English में कैसे बोलोगे। तो देखते हैं सबसे पहले इसका रूल। सबसे पहले आपको लगाना है Tell me, it means मुझे बताओ, प्लस यूज करना है W H word plus subject plus is am are. ये हो गया दोस्तों आपका स्ट्रक्चर।
समझते हैं एग्जाम्पल से। मुझे बताओ आपका दोस्त कहाँ है। तो अकॉर्डिंग टू रूल गए सबसे पहले यूज करना है Tell me. इसके बाद आपका रूल कहता है कि आप यूज करो डब्ल्यू एच वर्ड। तो आपका दोस्त कहाँ है, इट मीन्स वेयर। इसके बाद लगाना है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट है आपका दोस्त, इट मीन्स योर फ्रेंड। अब योर फ्रेंड आपका सब्जेक्ट है, योर फ्रेंड के साथ आप क्या लगाओगे, इज लगाओगे, एम लगाओगे, आर लगाओगे, क्या लगाओगे? आप लगाओगे इज। क्यों? क्योंकि जो आपका सब्जेक्ट है वो है आपका सिंगुलर और सिंगुलर के साथ यूज किया जाता है इज। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, tell me where your friend is. It means मुझे बताओ आपका दोस्त कहाँ है। इट मीन्स कहने का मतलब कि मुझे बताओ आपका दोस्त जहाँ है। क्लियर? अगला एग्जाम्पल है, मुझे बताओ वह कैसी है। तो सबसे पहले यूज करना है Tell me, प्लस लगाना है W H word. W H word है वह कैसी है, इट मीन्स यहाँ पे यूज करना होगा हाउ। इसके बाद रूल कहता है कि आप यूज करो सब्जेक्ट। सब्जेक्ट है शी और शी के साथ यूज करना है इज। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, tell me how she is. It means मुझे बताओ वह कैसी है। क्लियर? अगला एग्जाम्पल है, मुझे बताओ आप कौन हो। तो सबसे पहले यूज करना है Tell me, इसके बाद लगाना है W H word. W H word है कौन, इट मीन्स हु. फिर लगाना है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट है आप, इट मीन्स यू, और यू के साथ यूज किया जाता है आर। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, tell me who you are. It means मुझे बताओ आप कौन हो। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, मुझे बताओ वह कहाँ है। तो सबसे पहले यूज करना है Tell me, इसके बाद लगाना है W H word. W H word है वेयर, फिर लगाना है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट है ही और ही के साथ यूज किया जाता है इज। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, tell me where he is. It means मुझे बताओ वह कहाँ है। क्लियर? अगला एग्जाम्पल है, मुझे बताओ आप कैसे हो। तो सबसे पहले यूज करना है Tell me, इसके बाद लगाना है W H word. W H word है कैसे, इट मीन्स हाउ. फिर आपका स्ट्रक्चर कहता है कि आप यूज करो सब्जेक्ट। सब्जेक्ट है आप, इट मीन्स यू, और यू के साथ यूज किया जाता है आर। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, tell me how you are. It means मुझे बताओ आप कैसे हो। अगला एग्जाम्पल है, मुझे बताओ वह कौन है। गाइज इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बनाना है। गाइज ऐसा सेंटेंसेस भी आप डेली लाइफ में यूज करते हो, जैसे जो आप कह रहे हो वो गलत है, जो आपने बताया वह सही था, जो उसने कल किया वह सही नहीं था, जो तुम खा रहे थे वो टेस्टी नहीं था, जो उसने कहा वो गलत था। गाइज जब ऐसा सिचुएशन आ जाए तब आप इसे English में कैसे बोलोगे? तो समझते हैं सबसे पहले इसका रूल। सबसे पहले यूज करना है व्हाट, प्लस लगाना है यहाँ पे सेंटेंस। अब गाइज यहाँ पे सेंटेंस आपका कैसा भी हो सकता है, लेकिन जो आपका यहाँ पे सेंटेंस होगा वो होगा पॉजिटिव सेंटेंस। इसके बाद लगाना है इज या वाज। यदि दोस्तों आप प्रेजेंट की बात करोगे तो आपको लगाना है इज, और यदि आप पास्ट की बात करोगे तो आपको लगाना है वाज।
ये हो गया आपका स्ट्रक्चर। तो समझते हैं एग्जाम्पल से, जो आप कह रहे हो वो गलत है। तो सबसे पहले अकॉर्डिंग टू रूल आपको यूज करना है व्हाट, इसके बाद लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है आप कह रहे हो। तो गाइस आपको देखना है कि ये सेंटेंस आपका कैसा है, आप कह रहे हो। ये सेंटेंस है प्रेजेंट कंटिन्यूअस का, और प्रेजेंट कंटिन्यूअस का रूल होता है subject plus is am are plus verb की fourth form and then object. तो आप कह रहे हो, it means you are saying. इसके बाद लगाना है दोस्तों आपको इज या वाज। तो आपका सेंटेंस कैसा है, आपका सेंटेंस है प्रेजेंट का, और प्रेजेंट में यूज करना है इज। अब क्या जो आप कह रहे हो वो गलत है, इट मीन्स रॉन्ग। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, what you are saying is wrong, it means जो आप कह रहे हो वो गलत है। क्लियर। अगला एग्जाम्पल है जो आपने बताया वह सही था। तो सबसे पहले लगाना है व्हाट, इसके बाद लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है आपने बताया, इट मीन्स यू टोल्ड। अब क्या है, वो सही था, इट मीन्स वाज राइट। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, what you told was right, it means जो आपने बताया वो सही था। नेक्स्ट एग्जाम्पल है जो उसने कल किया वो सही नहीं था। तो सबसे पहले यूज करना है व्हाट, इसके बाद लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है उसने कल किया, it means he did yesterday. इसके बाद लगाना है आपको इज या वाज। तो कब सही नहीं था, पास्ट में, it means was not right. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, what he did yesterday was not right, it means जो उसने कल किया वो सही नहीं था। क्लियर। नेक्स्ट एग्जाम्पल है जो तुम खा रहे थे वो टेस्टी नहीं था। तो सबसे पहले यूज करना है व्हाट, इसके बाद लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है तुम खा रहे थे, अब कब खा रहे थे, पास्ट में। तो इसका English बनेगा यू वर हैविंग। गाइस खाने पीने के लिए भी हैव का यूज किया जाता है, तो यहाँ पे हैव का फोर्थ फॉर्म हो गया आपका हैविंग। क्लियर। अब क्या नहीं था, टेस्टी नहीं था, it means was not tasty. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, what you were having was not tasty, it means जो तुम खा रहे थे वो टेस्टी नहीं था। अगला एग्जाम्पल है जो उसने कहा वो गलत था। तो सबसे पहले यूज करना है व्हाट, इसके बाद लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है उसने कहा, इट मीन्स ही सेड। इसके बाद लगाना है आपको इज या वाज। अब कब कहा, पास्ट में, इट मीन्स वाज क्या गलत था, इट मीन्स रॉन्ग। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, what he said was wrong, it means, it means जो उसने कहा वो गलत था। अगला एग्जाम्पल है जो आप कर रहे हो वो आपके फ्यूचर के लिए सही नहीं है। गाइस इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बनाना है। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो आप कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.